नमस्कार। सामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में एक बार पुनः आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं हूँ भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक अपने ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। एक सुंदर सी फीमेल हथेली, आप महिला जातिका हैं और आपकी रियल हथेली मेरे सामने विवेचना के लिए आ रखी है। देखिएगा, हथेली में जो ये इंडेक्स की फिंगर है, इसके नीचे का जो ये भाग है, इसको गुरु कहा जाता है। और देखिएगा, इनको ऐसे ही गुरु नहीं कहा जाता है, ये सच में देवगुरु बृहस्पति ही है। और गुरु का मतलब होता है सिखाने वाला, ठीक है ना। और जब ये पर्वत यहाँ पे देखेंगे तो नीचे की तरफ ऐसे धंसता हुआ चले जाए और इस फिंगर में जो है इस पे पलीता लगाने के लिए यहाँ पे काला तिल नजर आए तो इसके कुप्रभाव नजर आते हैं। ऐसे में सबसे पहले व्यक्ति के जीवन में धन की दिक्कतें बढ़ जाती हैं। ऐसा जातक पूजा पाठ में तो लगा रहता है, मगर इनको इष्ट कृपा नहीं मिल पाती है। और जब इस प्रकार की स्थिति आती है तो यकीन मानिएगा, घर के जो बुजुर्ग होते हैं ना, उनसे जातक के संबंध ठीक नहीं रहते हैं, या बुजुर्गों की वजह से भी ऐसे लोगों की जीवन में परेशानी आनी शुरू हो जाती है। ऐसे लोगों को अपने जीवन काल में तरक्की नहीं मिल पाती है, व्यक्ति बस गुजारा करते चला जाता है। कई बार इनकम तो बढ़ सकती है, लेकिन ऐसा इंसान एक लेवल पार करके दूसरे ऑर्बिट में नहीं जा पाता है। और इस प्रकार का खराब गुरु व्यक्ति की सेहत को भी खराब करता है। कई बार ऐसे लोगों के अंदर डायबिटीज देता है, लीवर की दिक्कत देता है, कई बार मोटापा बढ़ा देता है, कई बार शिथिलता देता है। और गुरु इस प्रकार से हो तो जीवन से खुशहाली निकाल लेता है, ये सबसे बड़ी बात है, ठीक है ना। और जो इनसे जुड़े हुए होते हैं, क्या-क्या चीजें होती हैं देखिएगा। ये अगर इस प्रकार की हो चीजें हाथ में, जरा ध्यान से देखिएगा, आपके पास चाहे कितना अच्छा भी ज्ञान हो, चाहे कितनी अच्छी भी नॉलेज हो, उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए प्लेटफॉर्म नहीं मिलता है। अगर प्लेटफॉर्म मिल भी गया, व्यक्ति उसको सही से यूज नहीं करता है। ऐसे में कभी भी आपका वैवाहिक जीवन अच्छा नहीं रह सकता है, ठीक है ना। जो चरम सुख का भोग है उसके बीच में परिस्थितियां आती हैं। अगर सपोज जो है व्यक्ति नौकरी कर रहा है, जैसे इनका पति है, नौकरी कर रहा है या बिजनेस कर रहा है और आपकी हथेली में इस प्रकार का तिल है, बृहस्पति इस प्रकार से बैठे हुए हैं, तो क्या होता है, काम धंधा चौपट होने की स्थिति में आ जाता है। ठीक है ना। ऐसे में संतान को लेकर चिंताएँ होती हैं, जो पैतृक संपत्ति होती है उसको लेके फायदा नहीं मिल पाता है। धन की स्थिति मैंने बता दिया है। सभी प्रकार के जो सुख हैं जो मनुष्य जीवन के लिए चाहिए ही चाहिए, ये बृहस्पति उनसे वंचित रखवाता है। और सबसे बड़ी बात, ऐसे लोगों को समय पे गुरु नहीं मिलता है, मनी सही दिशा दिखाने वाला व्यक्ति नहीं मिलता है और जीवन में बड़ा संघर्ष करना पड़ता है। कभी-कभी ऐसे लोग अपने आप को अकेला महसूस करते हैं, ये स्थितियों को ये देता है। और आप किसी के लिए ना कितना भी कुछ कर लो, आपको यश नहीं मिलेगा, ये सबसे बड़ी बात है। आप ही खराब गिने जाएँगे, चाहे आप सबके लिए कुछ सोच रहे हो, अपने तन मन धन से कर रहे हो, सारा कुछ कर रहे हो, लेकिन आपको यश ही नहीं मिलता है। ठीक है ना। सब कुछ आपने ठीक कर दिया, लेकिन लास्ट में जो क्रेडिट होता है ना, वहीं पे आप गलती कर लेते हैं। ठीक है ना, और वहीं पे सबसे बुरे आप बन जाते हैं। ये इस चीज को दिखाता है, यश नहीं देने देता है, सम्मान की कमी करता है और घर परिवार में आप विलेन बन के रह जाते हैं। ये इस चीज को दिखाता है और इसका प्रभाव जीवन काल के चालीसवें वर्ष तक रहता है। तो थोड़ा सा जो है आपको ध्यान रखने की ज़रूरत है, यहाँ पे इसको ठीक करने की ज़रूरत है। दूसरा बहुत अच्छी चीज़ ये भी है। दूसरा अगर देखेंगे तो आपका निम्न मंगल, यहाँ पे ये चिड़चिड़ा स्वभाव दे सकता है, क्षणभंगुर वाला गुस्सा दे सकता है, ठीक है ना, कन्फ्यूजन दे सकता है, उलझन दे सकता है, ठीक है ना, और निर्णय लेने की ताकत में कमी कर सकता है। व्यक्ति सही से डिसीजन नहीं ले पाएगा कि वास्तव में करना क्या चाहिए और किस तरफ हमें जाना चाहिए। अगर ये शारीरिक विकार दे तो शरीर में कंपन की समस्या कई बार देता है, कई बार शारीरिक ताकत कम कर देता है, कई बार शरीर में जो के जोड़ जो है उनमें दर्द वगैरह होता है और ज़्यादा बढ़ गया तो ब्लड प्रेशर की समस्या ये मंगल देता है। ये स्थितियाँ आपके हाथ में अभी हैं, लेकिन बहुत अच्छी चीज़ भी है, उनकी और भी चलते हैं। उससे पहले मैं अपने दर्शकों से कहना चाहता हूँ, यदि आप भी अपनी हथेली के रहस्य को जानना चाहते हैं, इसको समझना चाहते हैं, कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ जिज्ञासा आपके अंदर है, तो निसंकोच व्हाट्सअप करें eight seven double zero six three double one two eight. ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है eight seven double zero six three double one two eight, आठ सात शून्य शून्य छः तीन एक एक दो आठ। अपनी हाथ की साफ सुथरी फोटो खींचे, कलाई से लेके उंगलियों सहित दोनों हथेलियों की अलग अलग फोटो मुझे व्हाट्सअप करें। उसमें अपना नाम, अपनी लगभग जो उम्र है वो लिख के और अपने ज़रूरी सवाल भी लिख के भेजिएगा। मैं आपको एक डेट दे दूंगा और उस डेट को आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके उस वीडियो का लिंक आपको आपके व्हाट्सअप नंबर पे शेयर कर लूँगा और उसके जो उपाय निकलेंगे वो लिख करके और ऑडियो के माध्यम से दे दूंगा। इनको आप करने की कोशिश करें, निश्चित ही आपको लाभ होगा। यहाँ पे देखेंगे तो धार्मिक भावनाएं तो बहुत अच्छी रहेंगी, ईश्वर में विश्वास बना रहेगा, आपके आराध्य के प्रति समर्पण की भावना रहेगी, कैसी भी परिस्थिति आई ईश्वर से विश्वास नहीं उठेगा, ये बहुत अच्छे संकेत हैं। लेकिन ये उंगली भी पूरी तरह से झुक रखी है आपकी इस उंगली की तरफ। ऐसे में बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा परिश्रम करने के बाद ही चीज़ों में सफलता मिलेगी और कई बार आपको दौड़ा धोपी का काम भी करना पड़ेगा। यहाँ पे देखेंगे ये उंगली पूरी तरह से झुक रखी है इसकी तरफ। यश पाने की चाह, नेम फेम पाने की चाह और अपने कार्यों में विस्तार पाने की चाह बहुत अच्छी रहेगी और आगे चलकर इसका लाभ भी बहुत अच्छा मिलेगा। इससे बड़ी है, इससे छोटी है, चीज़ों में रिस्क लेने की ताकत रहेगी, चीज़ों में जोखिम उठाने की ताकत रहेगी और इस रिस्क लेने में, इस जोखिम उठाने में कहीं कोई नुकसान हो भी जाए तो गिर कर पुनः उठने की ताकत भी बनी रहेगी, जिसको हिम्मती स्वभाव कहते हैं और इसका लाभ भी मिलेगा। इसमें थोड़ा गैप है। जब भी आपके जन्म कुंडली में शनि साढ़े साती में होंगे, ढैया में होंगे या बकरी अवस्था में होंगे, तब तब इसका प्रभाव आपके जीवन पर थोड़ा गहरा और लंबा पड़ेगा। अब कितना पड़ेगा ये डिपेंड करता है आपके जो है कर्माज के ऊपर। धन कमाने की ललक बहुत अच्छी रहेगी, आगे चलकर इसका फायदा भी होगा। ये इसके पहले पूर्व तक नहीं पहुंच पा रही है तो धन के प्रबंधन में, कागजों के रखरखाव में और अकाउंटेबिलिटी में, फाइलिंग में और कम्युनिकेशन स्किल्स में थोड़ी सी कमी दिखाई दे रही है। इस कमी को दूर करने के लिए यहाँ तक थोड़ा नाखून बढ़ाएं तो आपको बहुत अच्छा लाभ होगा। यहाँ पे देखेंगे तो बहुत सुंदर अंगूठा यहाँ पे दिखाई दे रहा है, तो एक सुखद जीवन जीने की चाह बनी हुई है और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व भी यहाँ पे दिख रहा है।
यहाँ पे देखेंगे तो हृदय रेखा बहुत अच्छी है, चंद्रमा की तरफ जा रही है। अंतर्मन से, बाहर से कुछ भी हो, अंतर्मन से सबके लिए सोचने वाला व्यक्तित्व है। नॉलेज भी बहुत अच्छी है, बुद्धिमत्ता भी है, तेजस्वी प्रवृत्ति का भी है और जिसको भी प्रेम करती है, दिखावा का प्रेम नहीं करती है। हृदय की गहराई से प्रेम करने वाला व्यक्तित्व है। प्रेम के मामले में बहुत अच्छे हैं, अंत तक निभाने वाला व्यक्तित्व आपका है, लेकिन स्वाभिमानी भी बहुत ज़्यादा है। और स्वाभिमान में कई बार अभिमान का पुट भी आता है, लेकिन कोई दिक्कत वाली बात यहाँ पे नहीं दिखाई दे रही है। पूर्णतः विश्वासी हैं, विश्वास किया जा सकता है, ऐसा व्यक्तित्व है। और अंदर से देखा जाए तो बृहस्पति के शानदार गुण आ रहे हैं। निर्मल हृदय का व्यक्तित्व आपका यहाँ पे दिखाई दे रहा है। आगे चलकर खासकर जीवन काल के 38 ईयर से, अड़तीसवें वर्ष से ऐसी स्थिति आपके जीवन में आ रही है कि जिस भी प्रकार से चाहे आप व्यापार करें, चाहे नौकरी करें, चाहे और भी काम करें, समाज में एक श्रेष्ठ जीवन आप व्यतीत करेंगे। ये भी अच्छा दिखाई दे रहा है यहाँ पे। यहाँ पे दूसरी बात देखेंगे तो आपका ये रेखा, ये है आपकी बुद्धि की रेखा। बौद्धिक स्तर तो बहुत अच्छा रहेगा, लेकिन पूरी हथेली को पार कर रही है, चंद्रमा पे जा रही है। तो इस समय ऐसा व्यक्तित्व बन गया है कि बहुत ज़्यादा सोचती रहती है, कल्पनाओं में बहुत ज़्यादा डूबी रहती है और मन की जो एकाग्रता है वो बहुत ज़्यादा डिसबैलेंस है, लेकिन अच्छी सफलता मिलेगी ये भी यहाँ पे दिखाई दे रहा है। हाँ, कल्पनाएँ जीवन में बहुत ज़्यादा करेंगी, ये भी स्पष्ट दिख रहा है। जीवन की रेखा को देखें तो इस प्रकार से है और पीछे इस प्रकार से मुड़ती हुई दिखाई दे रही है। दो तीन लकीरें बाहर की तरफ आ रही हैं और जहाँ से जीवन रेखा और मस्तिष्क रेखा आ रही है तो थोड़ा गैप है। स्वतंत्र विचारधारा का व्यक्तित्व है, अपनी मन की मालकिन है, किसी के अंडर में, किसी के आधिपत्य में रहकर काम करना इनको पसंद नहीं है। हाँ, मैनेजमेंट की समझ भी बहुत अच्छी है और रिस्पॉन्सिबिलिटी भी बहुत अच्छी तरह से निभा सकती है। और बता दें कि जन्म स्थान से दूर इनकी तरक्की है, जन्म स्थान में रहकर तरक्की नहीं दिखाई दे रही है। जब ये रेखा यहाँ पे आ जाती है तो ये क्या करती है कि कदम कदम पर व्यक्ति को मुश्किलों का सामना करना पड़ता है इसे, और ख़ास करके रोटी रोजगार को लेके, रुपए पैसों को लेके, आजीविका को लेके हर जगह व्यक्ति को उतार चढ़ाव झेलना पड़ता है और बहुत दिक्कतों का इनको सामना करना पड़ता है। और फिर ये दूसरों की बातों में भी बहुत ज़्यादा आने बैठ जाते हैं। इनको ऐसा नहीं करना चाहिए, इसका मैं उपाय दूंगा, ज़रूर करिएगा।
करियर और धन की रेखा देखें तो चंद्रमा से इसका प्रभाव जो है, यहाँ दो करियर और धन की रेखाएँ हैं जहाँ तक मैं देख पा रहा हूँ। हाँ, एक ऐसी आ रही है और एक इसी के साथ मिल रही है और यहाँ से जो है ये आ रहा है हृदय की रेखा से। तो भगवान विष्णु आपके इष्ट देव हैं, इनकी शरणागति जाइए, ठीक है ना। जीवन काल के अड़तीसवें वर्ष से आपके करियर और धन में थोड़ा वृद्धि होने बैठेगी, चीज़ें थोड़ा थोड़ा ठीक होने बैठ जाएंगी और जीवन काल के इकतालीसवें वर्ष से बहुत अच्छे योग आपके बन रहे हैं। इकतालीसवें वर्ष से ऐसे योग आपके बन रहे हैं। आपका हाथ ऐसा है कि प्रत्येक दिन इसमें पैसा आएगा। कितना आएगा? आपके मस्तिष्क शक्ति और योग्यता के अनुसार आएगा, लेकिन प्रत्येक दिन पैसा आएगा। अगर वाहन का सुख चाहेंगे आप तो इकतालीस से लेके और पैंतालीस के बीच में वो वाहन का शानदार सुख आपको प्राप्त होगा। अगर घर का सुख नहीं मिला है तो इकतालीस से पैंतालीस के बीच में घर का सुख बहुत अच्छा दिखाई दे रहा है या उसकी नींव रख लेंगे। अगर आप व्यापार कर रहे हैं तो अगर व्यापार में विस्तार नहीं हो पा रहा है, फैलाव नहीं हो पा रहा है, तो इकतालीस से पैंतालीस का समय आपके लिए बहुत अच्छा है। आपका व्यापार बहुत बड़े रूप में सामने आएगा। अगर व्यापार करने की सोच रहे हैं, व्यापार किया नहीं है, तो अपना व्यापार आप स्थापित कर लेंगे। पैंतालीसवें वर्ष के आसपास पूर्ण भाग्योदय दिखाई दे रहा है। फिर दोबारा भाग्योदय सत्तावनवें वर्ष में दोबारा भाग्योदय दिखाई दे रहा है। बुढ़ापा भी बहुत अच्छा रहेगा। ये स्पष्ट चीज़ें यहाँ पे दिखाई दे रही है और थर्टी एट ईयर से आपको बहुत अच्छा लाभ होना शुरू हो जाएगा। ये चीज़ें भी दिख रही हैं। यहाँ पे एक चीज़ है आपकी हथेली में जो थोड़ा सा अनबैलेंस है और सबसे बड़ा प्रभाव इसका पड़ रहा है। आप देखेंगे आपकी हथेली में एक बहुत बड़ा जाल बन रहा है और हथेली में जाल बनना बहुत अच्छा नहीं माना जाता है, ठीक है ना। इसको खराब माना जाता है हस्तरेखा के अनुसार देखा जाए। ये सबसे पहला प्रभाव डालता है आपके मन पे, आपके मस्तिष्क पे। जीवन में बहुत ज़्यादा उलझने आ जाती है, कई बार पूरा जीवन ही उलझन में चला जाता है, ऐसी स्थिति आ जाती है और जो आपकी निर्णय लेने की ताकत है वो क्षीण हो जाती है। आप सही से डिसीजन नहीं ले पाते हैं कि क्या करना चाहिए और किस तरफ हमें जाना चाहिए। दूसरा इसका प्रभाव पड़ता है आपके रिश्तों पे, खासकर आपका दाम्पत्य जीवन का रिश्ता, आपका परिवार का रिश्ता और आपका कुटुंब का रिश्ता। इन रिश्तों का जो चरम सुख का भोग है उसके बीच में परिस्थितियां खड़ी हो जाती है, व्यक्ति चरम सुख का भोग नहीं कर पाता है। तीसरा इसका प्रभाव पड़ता है आपकी आर्थिक सेहत पे, आर्थिक रूप से ये हमेशा आपको दरिद्रता की ओर ले जाता है। आर्थिक रूप से ये हमेशा भयंकर बीमार कर लेता है आपको। कहते हैं ना, धन के मामले में बरकत खत्म हो जाती है, ठीक है ना, धन की दिक्कतें बढ़ जाती हैं। पूजा पाठ में तो व्यक्ति लगा रहता है, लेकिन इष्ट कृपा नहीं मिल पाती है। ये इस चीज को दिखाता है। चौथा इसका प्रभाव पड़ता है आपके स्वास्थ्य पे, चाहे वो शारीरिक हो या मानसिक स्वास्थ्य हो, ये विकार देने की कोशिश करता है। और पांचवा और सबसे बड़ा प्रभाव पड़ता है इसका आपकी डेवलपमेंट पे, आपकी प्रोग्रेस पे। आपका जो सफलता का स्तर हो जाना चाहिए था, वो सफलता का स्तर माइनस की तरफ जाता है। आप सफल नहीं हो पाती हैं, या आपसे जो बहुत ज़्यादा जुड़ा रहता है वो सफल नहीं हो पाता है, ठीक है ना। मानी ये आपकी जो नींव है जीवन की, उसकी जड़ों को खोखला करता है और धीरे-धीरे आपके समृद्ध जीवन को धड़ाम से उस गर्त में धकेलने की कोशिश करता है। क्या क्या आपको करना है जिससे जीवन में एक नया आयाम जुड़े, उत्साह बने, जीवन की ऊर्जा हो, ठीक है ना, और जीवन की वास्तविक खुशियों का आपको भोग करना पड़े। तो इसके लिए क्या करना है आपको, मैं सबसे पहले एक वनस्पति स्नान की प्रक्रिया आपको दे रहा हूँ, जरूर करिएगा। और वनस्पति स्नान के साथ एक छोटी सी क्रिया दे रहा हूँ, थोड़ा गुप्त क्रिया है, दे रहा हूँ। वास्तव में आपके रिलेशन हो, आपकी जो है सफलता का में जो रोड़ा ये अटका रहा है, ये चीज़ हो, ये पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगी और नई ऊर्जा आपके अंदर आ जाएगी। बहुत सुंदर है, थोड़ा अलग प्रकार का उपाय है, लेकिन करिएगा, ज़बरदस्त लाभ होगा। दूसरा, मैं एक दिव्य सूर्य क्रिया, एक दिव्य योग ध्यान क्रिया आपको दे रहा हूँ और बृहस्पति का उपाय जरूर करिएगा, क्योंकि ये जो तिल है ना, ये बहुत खराब माना जाता है। तो ये चीज़ें आपको दे रहा हूँ, करिएगा और विधिवत तरीके से करिएगा, मन लगा के करिएगा, विश्वास के साथ करिएगा, आगे चलकर आपको बहुत बड़ा लाभ होगा। शुक्र की स्थिति देखें तो शुक्र आपका ठीक है, उसमें वर्टिकल रेखाएँ हैं, कार्य के प्रति जुझारूपन दिखाई दे रहा है। जिस कार्य को हाथ में ले लेंगे, जब तक पूरा नहीं होता है तब तक छोड़ेंगे नहीं, और यही चीज़ आपको लाभ की स्थिति में ले जाएँगे। ये शुक्र का पर्वत सुंदर स्थिति में है, खूबसूरत दिखाई दे रहा है। और आप जानते हैं कला है, सौंदर्य है, सुंदरता है, इन सब चीज़ों के लिए और एक सुखद जीवन जीने के लिए इसका हथेली में पुष्ट होना जरूरी है। आपकी हथेली में शुक्र सुंदर रूप में उभरा हुआ दिख रहा है, तेजोमय अवस्था में है। आगे चलकर ये आपको तेजस्वी बना रहा है। आपका चेहरा भी बहुत अच्छा रहने वाला है, आपकी पर्सनालिटी भी बहुत अच्छी रहने वाली है, सुंदरता है, आकर्षण है, आपके अंदर विद्यमान रहेगा और हर परिस्थिति को झेलने की ताकत भी रहेगी। शुक्र आपको बहुत अच्छी स्थिति में ले जा रहा है। हाँ, एक चीज इस कुबड़ की वजह से है, आप तीन चीजों से थोड़ा बच के रहें। एक तो जल्दबाजी में बहुत बड़ा निर्णय न लें, उतावलेपन में बहुत बड़ा निर्णय न लें और जो है भावनाओं के वशीभूत होकर बहुत बड़ा डिसीजन न लें। अगर इन चीज़ों में आप फंस गए तो जीवन काल में संघर्ष रहेगा, धन हानि होगी। और व्यापार करने की सोच रहे हैं तो बड़ा सोच समझकर आप व्यापार करें। व्यापार में थोड़ा नुकसान होने की स्थिति दिखा रही है ये बयालीसवें तक। अगर व्यापार करते भी हैं तो पार्टनरशिप में कार्य न करें तो आपको लाभ होगा। खूब मेहनत के बाद ही आपके पास धन आने की संभावना है। और जैसे जैसे थोड़ा उम्र बढ़ेगी, पीठ का दर्द है, घुटने का दर्द है और कमर की प्रॉब्लम है, जिसको साटिका की प्रॉब्लम कहते हैं, इसकी संभावना बढ़ सकती है। तो योगा है, प्राणायाम है या मेडिटेशन है, ये चीज़ करें तो ये चीज़ आपके साथ नहीं होगी। खासकर जीवन में धन कमाने की स्थिति थोड़ी सी लेट आपके जीवन में बन रही है। अड़तीसवें वर्ष से इसकी बहुत अच्छी शुरुआत हो रही है और बयालीसवें वर्ष से ज़्यादातर जीवन में स्थिरता आती हुई, स्टेबिलिटी आती हुई पूरी दिखाई दे रही है। हाँ, बुढ़ापा बहुत अच्छा रहने वाला है। छप्पन वर्ष की आयु के बाद पुनः बहुत अच्छा समय आपका आने वाला दिखाई दे रहा है। इसकी मैंने बात कर ली थी। ये अगर देखें तो पराक्रम जीवन में बहुत अच्छा रहेगा, एनर्जेटिक स्वभाव बना रहेगा और जो भी आपसे मिलेगा आगे चलकर वो कंफर्टेबल फील करेगा। बृहस्पति की हमने बात कर ली है। शनि की स्थिति की बात करें, शनि ठीक है, लेकिन ये यहाँ पे थोड़ा गंभीर व्यक्तित्व दे रहा है, लेकिन बेवजह की चिंताएँ देता हुआ दिखाई दे रहा है या कोई ना कोई ऐसी वजहें दे रहा है जो तनाव करे। हो सकता है सुबह उठने में आलस्य दे। यहाँ पे अगर हम सूर्य की बात करें, सूर्य में बहुत अच्छी चीज़ें हैं। यहाँ पे देखेंगे तो पूर्णतः जो है त्रिकोणनुमा बना रहा है, लेकिन यहाँ पे यव साइन बनाता हुआ ये दिखाई दे रहा है। जो यश, जो कीर्ति आपको मिलनी चाहिए, जो जीवन में विस्तार मिलना चाहिए, उसमें थोड़ी कमी है, तो दिव्य सूर्य क्रिया जरूर करें।
बुध बहुत अच्छा है, इसमें लकीरें हैं तो लाभ की स्थिति बहुत जल्दी आने वाली है, इसको दिखा रहा है। चंद्रमा की स्थिति भी धीरे धीरे ठीक हो रही है, इसका बहुत ही सुंदर आपको लाभ मिलने वाला है। मूल चीज आपकी देखें तो बृहस्पति है और नीचे से देखें तो नेगेटिव ऊर्जा, नजर दोष बहुत ज़्यादा है। और इनका मैं एक सटीक उपाय आपको दे रहा हूँ, विधिवत तरीके से करेंगे तो बहुत बड़ा लाभ आपको बहुत जल्दी दिखाई देगा। कम से कम आप देखेंगे कि आठवें महीने से आपको अपने जीवन काल में परिवर्तन होता हुआ दिखाई देगा, अगर आपने उपाय सही विधि से और उसी प्रकार से किया। अगर थोड़ा भी कंफ्यूजन लगे आप तुरंत फोन करें, मैं आपको फोन पे भी समझा दूंगा, ठीक है जी, क्योंकि आप मेरे जो है पुराने कस्टमर हैं और हर साल आप अपनी हथेलियों को दिखाते हैं। देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है और उपाय में विधिवत तरीके से लिख करके ऑडियो के माध्यम से भेज रहा हूं, आप करने की कोशिश करें, निश्चित ही बहुत बड़ा लाभ आपको मिलेगा। इस वीडियो में बस इतना ही, एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।